नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब उमीद करते हैं कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे अस्रस्त होंगे तो प्रेग्नेंसी के दौरान पेट कड़क होना किस बात कर संकेत है इसके बारे हम छुट सी चर्चा करने के और साथ हम यह जाने के किन कंडिशन में डॉक्टर को दि दोस्तों आपको पता है कि आमतोर से जब आपका नवध महिना शुरू होता है तो ऐसे माए आपके पीट कड़क होने लग जाता है नहीं तो जो सबसे पहला रीजन है वो है आपके पिशाप का रोकना जी हाँ प्रेग्रिंसी के दौरान अगर आप अपना पिशाप बार-बार रोकते हैं तो ऐसे में क्या होता है जो जो फुल हो जाता है जिसकी वज़े से आपका जो पेट है वो कड़क होने लग जाता है तो दोस पूरा जो दबाब है वो यूरी बैडर पर लगाता है जिसकी वज़े से अगर थोड़ा बहुत भी यूरिंग कलेक्ट होता है तो वह भी आपके वाश्रूम के जरी निकलने लग जाता है और आपको ट्वार जैसा फील होता है हर ददस पंदर-पंदर मिट के अंदर तो य करते हैं वह गल्र डायट लेना चीह हां आम तोसे प्रग्नेंसी में हम एक गल्तिय सबसे ज़्या करते हैं कि हम गल्र डायट मतलब जैसे कि बाहर का तैला भूना चीज और काफी सद ऑईली स्पाईसी अ मैदे से बनी चीजों काम सेवन करते हैं जिससे हमें अपच की तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी खाना खाते हैं उसको छोटे छोटे अंतराल में खाएं और साथ यह साथ आप टाइम से खाएं और जल्दी सोएं अगर यह फॉलॉप करेंगी तो आपको पेट कड़की समस्या बिल्कुल नहीं होगी तो आप कोशिश की जी की रात में हेवी खाने से बचें लाइट खाने का सेवन करें और साथी साथ आप आठ बजे तक खाना खा लें उसके बाद बाद वाकिंग करें तो दोस्तों अगला जो है जादे देर तक एक पोजीशन में रहते तो ऐसी में आपके पेट में दवाब पड़ते हैं इस दिकत से बस सकें अगली रेजन की बात करें तो ऐसी महिलाओं में देखा गया कि कई महिला ऐसी होती है जो एक्टिव नहीं रहना जाती जादा देर तक लेटी रहती वह भी बिना रेजन के तो यह बही एक बड़ा करण होता आपके पेट करक होने का साधर देर तक अगर आ आपको लेटने आपको टाम रेस्ट कर सकते हैं पर लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि हम पूरे दिन लेटे रहेंगे और हमें एकदम रेस्टी करना है इससे भी आपको बहुत दिकत हो सकती है क्योंकि प्रेजिंसी दौरा आपको थोड़ा बहुत एक्टिव रहना बहुत गुरूंगोने पाने का सेवन कर सकते हैं गुरूंगोने पाने का सेवन करने से आपको जो पैल्विक एरिया की जो मसल होती है काफी चिली होने लजाती है और आपके डिवरी की काफी जदा असानी होती है और साथ ही साथ आपकी पेट कड़क से यह आपको काफी जदा रहा अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट नौवे महिने को ले करके तो जब भी आपका नौवा महिना शुरू हो जाओ और ऐसे में आपका पीट पाप बर कड़क होने लग जाए साथ से आपको काफी जदा मरोणे आने लग जाए आपका कॉंटेक्शन उठने लग जाए कमर में द कुछ सॉलूशन और कुछ इंपॉर्टन नौट तो आशा करते हैं कि मैंने आपके राउट के लेके होंगे आपके कुछ पी राउट आप कमें सेक्शन पर जरूरू बताईया और तब बने रहे इस चैनल पे नमस्कार